2021 China International Fair for Trade Services ने पहली बार डिजिटल सर्विस जोन नुमाइश और डिजिटल रेनमिनबी एवेन्यू कायम करके डिजिटल मईशत और डिजिटल तिजारत को उजागर किया। मेले में कुल 143 हैवीवेट मालियाती इदारे नमूदार हुए। 5G plus smart banking, unmanned banking, cloud banking और फॉरेन करेंसी एक्सचेंज मशीनों जैसी ताज़ा तरीन मालियाती टेक्नोलॉजी की कामयाबियों के साथ साथ डिजिटल आरएमबी के ज़रिए लाया गया अमीक तजर्बा भी सामने आया।
अच्छा जी, पहली बात तो ये है कि काटन के लिए ਜਿਹੜੀ काटन की बहाली है ना।
चीनी कपास और पाकिस्तानी कपास के फ़वाइद को यकजा कर रहे हैं। मैंने वादा किया था कि मैं शुमाली पाकिस्तान वापस आऊँगा और अपने देरीना दोस्तों के पास जाऊँगा। मैंने वो वादा पूरा किया।
पाकिस्तान में चीन के साबिक सफ़ीर चांग चुनशियांग अपने दोस्तों की बात करते हुए रो पड़े, जो शाहराह कराकुरुम की तामीर के दौरान कुर्बान हुए थे।
सन 2021 China International Trade in Services मेला सितंबर के अवाइल में बीजिंग में मुनअकिद हुआ, जिसमें तकरीबन एक लाख तीस हज़ार मुरबा मीटर के नुमाइश हॉल में सौ से ज़्यादा फोरम्स, कॉन्फ्रेंसें और प्रमोशनल सरगर्मियाँ होंगी। आइए हमारी रिपोर्ट देखिए।
ट्रेड सर्विसेज के हवाले से 2021 China International Fair for Trade Services आलमी सर्विस ट्रेड के मैदान में बेहतरीन मवाद के साथ सबसे बड़ी बैनुल अक़वामी नुमाइश है। दुनिया भर के सौ से जायद ममालिक से ऑनलाइन और ऑफलाइन नुमाइश कुनिंदगान मखसूस सनती खसूसियात के साथ स्टील फॉरेस्ट में जमा हुए हैं। कोविड 19 के असरात का सामना करते हुए आलमी इदारे यहाँ तआवुन और कारोबार के नए मवाक़ों की तलाश में हैं।
We feel that uh, uh, a stage has come uh, for Pakistan trade relationship.
हम समझते हैं कि पाकिस्तान के तिजारती ताल्लुकात के लिए वो वक्त आन पहुंचा है कि हमें ऐसे कारोबारी मौक़े इस्तेमाल में लाते हुए दोनों ममालिक के ताजरों और कारोबारी अफराद को आपस में जोड़ना चाहिए ताकि आपस के ताल्लुकात को फ़रोग दिया जा सके। इस साल तिजारती ताल्लुकात हमारे लिए बहुत अहम रहे हैं। ख़ास तौर पर इस साल पाकिस्तानी बरामदात बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं और जनवरी से जून तक के पहले छः महीनों में हमारी तिजारत अस्सी फ़ीसद से बढ़ चुकी है और इसकी वजह इस तरह की नुमाइशों में शिरकत है।
2021 China International Fair for Trade Services ने पहली बार डिजिटल सर्विस जोन नुमाइश और डिजिटल रेनमिनबी एवेन्यू कायम करके डिजिटल मईशत और डिजिटल तिजारत को उजागर किया। मेले में कुल 143 हैवीवेट मालियाती इदारे नमूदार हुए। 5G plus smart banking, unmanned banking, cloud banking और फॉरेन करेंसी एक्सचेंज मशीनों जैसी ताज़ा तरीन मालियाती टेक्नोलॉजी की कामयाबियों के साथ साथ डिजिटल आरएमबी के ज़रिए लाया गया अमीक तजर्बा भी सामने आया।
अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने एक बार निशानदेही की थी कि डिजिटल टेक्नोलॉजी मालियाती मार्केट में इंकलाब बर्पा कर रही है। ये पायदार तरक्याती सरमायाकारी को फ़रोग़ देने के लिए एक अहम आला बन सकती है। डिजिटल फाइनेंसिंग चीन, पाकिस्तान और बेल्ट एंड रोड के साथ ममालिक की मुआशी तरक्की में क्या किरदार अदा कर सकती है? इस मौजू पर मज़ीद बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शेख मोहम्मद शारिक साहब, जो कि Vice President of National Bank of Pakistan और चीफ रिप्रेजेंटेटिव इन चाइना और चीन की आलमी मुआशी तबादला सेंटर के रिसर्चर जनाब रन हाइपिंग साहब।
डिजिटल टेक्नोलॉजी जो है वो हमारी बैंकिंग इंडस्ट्री में एक बहुत ही अहम किरदार अदा कर रही है उसको प्रमोट करने के लिए। और डिजिटल टेक्नोलॉजी वो जो है फ्यूचर में सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है। पाकिस्तान के अंदर भी डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हमने बहुत तेज़ी से बढ़ते हुए देख रहे हैं और ख़ास तौर पे कोविड के दौरान जो प्रमोट जो डिजिटल टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स और ये सर्विसेज बहुत ज़्यादा इसमें इजाफा देखा गया है। एक वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की डिजिटल टेक्नोलॉजी की जो का साइज़ है वो तकरीबन 36 अरब डॉलर है डिजिटल इकोनॉमी का और जो कि सात परसेंट ऑफ ऑफ जीडीपी बनता है। इसके साथ साथ ये एक तकरीबन 40 लाख जॉब्स क्रिएट करने में फ़ायदेमंद साबित होगा और जिससे कि 250 अरब डॉलर के जो डिपॉजिट्स हैं वो हमारी इकोनॉमी में मोबिलाइज होंगे कि जिससे कि economic healthy economic activity generate होगी।
जन साहब, आप ज़रा बताइए।
数字金融呢，
ख़ास तौर पर बेल्ट एंड रोड से जुड़े ममालिक में डिजिटल फाइनेंस की लागत निस्बतन कम है। यकीनन डिजिटल फाइनेंस की तरक्की इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर से जुड़ी हुई है। अगर मोबाइल फ़ोन और सिग्नल नहीं है तो बाकी सब कुछ नामुमकिन है। मिसाल के तौर पर मोबाइल फ़ोन के ज़रिए वो अदायगी जिसे अब बहुत से चीनी लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, उसमें ऑनलाइन अदायगी का प्लेटफॉर्म भी शामिल है जिसे हाई टेक बेहमूद टेंसेंट ने लॉन्च किया है।
呃，日常的 金融服务，比 如中国到处。
ये डिजिटल फाइनेंस के मखसूस अंदाज हैं जो दुनिया भर में क्यूक्यू और वीचैट के सारफीन ने बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किए हैं और कई ममालिक की मुआशी तरक्की और लोगों के लिए बेमिसाल आसान तजुर्बा फराहम किया है।
गुज़श्ता साल पाकिस्तान की सर्विस ट्रेड एक्सपोर्ट में तकरीबन 10 फ़ीसद का इजाफा हुआ। साल 2021 की पहली शशमाही में चीन के लिए पाकिस्तान की बरामदात एक अशारिया सात तीन पाँच बिलियन अमरीकी डॉलर से तजावुज़ कर गई। पाकिस्तान और चीन के माबेन सर्विस ट्रेड में कौन से शोबों में मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश मौजूद है और मुस्तकबिल के इम्कानात क्या हैं?
Of uh, science and technology and IT cooperation
चीन अब नई टेक्नोलॉजीज बशमूल मसनूई ज़हानत, रोबोटिक्स और बिग डाटा के शोबे में आलमी रहनुमा है। चुनाचे हम चीनी कारोबारी इदारों और चीनी हुकूमत के साथ मिलकर काम कर रहे हैं ताकि ये देख सकें कि हम इस सिलसिले में नए मंसूबों के लिए क्या कर सकते हैं। पाकिस्तान में बासलाहियत नौजवान हैं जो आईटी के शोबे के माहिर हैं। पाकिस्तान आईटी और सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के मारूफ ममालिक में से एक है। इस साल भी पाकिस्तान में हमारे सॉफ्टवेयर की बरामदात में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। पाकिस्तान में हमारी हुकूमत इस शोबे पर तवज्जो दे रही है। हम पाकिस्तान और चीन के मुख्तलिफ इदारों को इन शोबों में तआवुन के लिए जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
ट्रेड इसके अंदर जो हम, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो बहुत ज़्यादा बहुत शोबे हैं जिनके अंदर हमको अपना कॉपरेशन मज़ीद बढ़ा सकते हैं। ख़ास तौर पे आपका जो टूरिज्म सेक्टर है वो बहुत इस उसकी उसकी हम बहुत अच्छी तरीके से प्रमोट कर सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हर तरह की टूरिज्म की अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। अगर आप स्टार्ट करें साउथ से, बीच टूरिज्म हमारी तकरीबन 1300 किलोमीटर की टूर की की कोस्ट लाइन है जिस पे हम अपना बीच टूरिज्म प्रमोट कर सकते हैं।
就中国来说呢，目前我们在。
चीन के लिए फ़िलहाल पाकिस्तान में हमारी सर्विस ट्रेड बुनियादी तौर पर इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्टिंग, टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज, मालियाती तआवुन और ट्रांसपोर्टेशन वगैरह के शोबों पर मुश्तमिल है, लेकिन बहुत से शोबों में बहुत कम तआवुन है जिनमें कारोबारी खिदमात, गोदाम, design consulting, insurance, culture entertainment और रिहायशी खिदमात शामिल हैं। मैं पाकिस्तान भी गया हूँ और पाकिस्तान की सोशल गवर्नेंस के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया है। मैं समझता हूँ कि दोनों ममालिक के पास बहुत से ऐसे शोबे हैं जो एक दूसरे की तकमील कर सकते हैं और उन शोबों में मज़ीद तआवुन और तरक्की की ज़रूरत है।
पाकिस्तान ने गुज़श्ता सीज़न में कपास की पाँच अशारिया छः मिलियन गांठों की काश्त की, जो कि तीस सालों की कमतरीन सतह है।
इसके साथ साथ पाकिस्तानी कपास की कीमत एक नई बुलंदी तक पहुँची और बैनुल अक़वामी मार्केट की सतह के तकरीबन बराबर रही, जिसने मकामी कपास से मुतअल्लिका सनअतों पर ज़बरदस्त दबाव डाला। इस मौसम गर्मा में चीन की कपास की पैदावार भी ख़राब मौसम की वजह से काफ़ी कम हो गई है। इस मुश्किल वक्त में चीन और पाकिस्तान के कपास के माहिरीन ने कौन से नए मौक़े देखे हैं, आइए हमारी रिपोर्ट देखिए।
पिछले साल बहुत अच्छे गुजरे ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਪਿਛਲਾ ਸਾਲ ਹੈ ਕਾਟਨ ਦਾ, ਇਹ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ। ਬਾਕੀ ਠੇਕੇ ਅਖਰਾਜਾਤ ਉਹ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਹੁਣ ਇਸ ਦਫਾ ਅਸਾਂ ਕਾਟਨ ਤਕਰੀਬਨ 12 ਏਕੜ में 4 एकड़ लगाया, बाकी कुछ धान लगाया, कुछ मक्की लगाई।
कपास को पाकिस्तान में सफ़ेद सोना माना जाता है। कपास की पैदावार में कमी ने मुतल्लिका महकमे को खबरदार किया है और माहिरीन को वजूहात जानने के लिए भेजा गया है।
2017 में मैंने फिर ये सारे विज़िट किए हैं चारों सूबों के, तो उसमें मेन वजह जो है वो profitability of cotton crop farmer के लिए वो आ रही है कि किसान का जो मुनाफा है वो कम हो गया, ख़र्चा बढ़ गया। तो जिस वजह से इन्होंने यानी कि कॉटन ग्रोअर्स हैं उन्होंने कॉटन लगाना छोड़ी है।
पिछले सीज़न में पाकिस्तान के किसानों के लिए सबसे बड़ा चैलेंज कीड़ों पर कंट्रोल था। कपास की काश्त वाला शोबा बहुत ख़तरे में था। पिछले सालों के दौरान हमारे पास कपास की काश्त करने के लिए ऐसी अराजी थी जहां कोई दूसरी फसल काश्त करने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। कपास के इलाके में बहुत सारी शुगर मिलें हैं।
हाँ जी, वो काम इस तरह कर रहे हैं कि वो तो अल्लाह ताला की तरफ से पिछले साल नहीं हुई ना काटन, इसलिए हम थोड़ा जा घबरा गए, दूसरी लगा दी, मतलब तब्दीली कर ली।
गन्ने का मुनाफा ज़्यादा है। किसान गन्ना काश्त करते हैं ताकि उन्हें ज़्यादा पैसे मिले। गन्ने की काश्त से पानी की खपत ज़्यादा होती है, जबकि कपास को कम पानी मिलता है। ज़्यादा पानी के इस्तेमाल की वजह से इस इलाके में ज़्यादा नमी थी, जिसने ज़्यादा कीड़े मकोड़े पैदा किए, ख़ास तौर पर सफ़ेद मक्खी और गुलाबी सुंडी। दोनों कीड़ों का कपास की पैदावार पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा है, लेकिन हमारे पास इससे निमटने के लिए कोई टेक्नोलॉजी नहीं है। हमारे पास कीड़ों पर काबू पाने और कीड़ों से महफूज रहने वाली अकसाम नहीं हैं। दूसरा मसला गैर मयारी बीज था। किसान ऐसी कंपनियों से बीज खरीदते हैं जिनकी पैदावार बहुत कम होती है। नतीजतन कपास की पैदावार भी कम होती है।
अच्छा जी, पहली बात तो ये है कि काटन के लिए ਜਿਹੜੀ काटन की बहाली है ना, वो पहला काम तो है कि दो नंबरी ख़त्म की जाए। हमको खाद मिलती है तो दो नंबर, स्प्रे मिलती है तो दो नंबर, बीज मिलता है तो दो नंबर। जब चीज़ एक नंबर हो जी तो साफ ज़ाहिर है सारे काम ख़त्म हो गए।
उनसे पूछे भाई उनके मसाइल यही हैं मेरे नज़दीक कि उनको ना खाद अच्छी मिलती है, ना बीज, ना स्प्रे।
उनको ये सारी चीज़ें एक ही जगह पे मिलनी चाहिए, लोन भी, खाद भी, स्प्रे भी, बीज भी एक ही जगह हो। यहाँ बल्कि उनका नुमाइंदा है, उनके सारे नाम लिख के ले जाए और जो जो उनको चाहिए सारा वो, क्योंकि लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, उन्हें पता नहीं है, वो बाज़ार नहीं जाते, वहाँ जाकर लोग उनको लूटते हैं, धक्के देते हैं कि ये कागज़ लेके आओ, वो कागज़ लेके आओ, तो सौ मसाइल उनके साथ होते हैं।
कपास के काश्तकारों के लिए सहूलियात और उनके मुनाफे की जमानत के लिए मुतल्लिका महकमे की जानिब से मसाइल हल करने की कोशिश की जा रही है।
तो मेन वजह ये कि इनपुट की कॉस्ट साल में यानी उसी सीज़न में कॉटन के वो कम से शुरू होती थी। अब इस साल हुकूमत ने ऐलान किया है कि पाँच हज़ार से कम नहीं होगी, तो इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि अगले साल हमारी जो लॉस हुआ था पिछले दो तीन साल में वो रिकवर हो जाएगा। हम ए टेन मिलियन बेल से ज़्यादा चले जाएंगे ऊपर। तो इस साल भी उम्मीद है कि टेन मिलियन तक हमारी प्रोडक्शन हो जाएगी। तो एक नेक्स्ट दूसरे साल तक हम तकरीबन वही पुरानी जो पैदावार थी हमारी उस पर आ जाएंगे, यानी कि चौदह मिलियन बेल तक, चौदह या पंद्रह मिलियन बेल।
इस दौर में महकमा ज़राअत वाले काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, फील्ड में जा रहे हैं, जगह जगह किसान को आगाही कर रहे हैं, उनको फील्ड चेक कर कर उनको जो मुतबादिल दवाई होती है वो उनको प्रोवाइड करते हैं, लिख कर देते हैं। इसके अलावा खाद पहले शार्टेज बहुत होती थी, दो नंबर बहुत होती थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह महकमा ज़राअत की कोशिशों से, मेहनत की वजह से एक नंबर पेस्टिसाइड मिल रही है ज़िम्मेदार को, और फर्टिलाइज़र कोई शार्टेज नहीं है। दूसरा ये है कि पहले इतनी सब्सिडी कभी ज़िम्मेदार को नहीं मिली जो इस दौर में मिल रही है। एक हज़ार रुपया पर बैग डीएपी पे गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है। गवर्नमेंट ने किसान कार्ड बनवाए हुए हैं, कार्ड लेकर वो दुकान पर जाते हैं, दुकानदार उनसे एक हज़ार रुपया कम कीमत के ऊपर उनको खाद प्रोवाइड कर देता है, सब्सिडी उनके अकाउंट में चली जाती है।
हम किसानों को अच्छे मयार के बीज, खाद और कीड़े मार अद्वियात की अहमियत से आगाह कर सकते हैं। इस दौरान हमें चाहिए कि हम किसानों को उन कंपनियों की फहरिस्त फराहम करें जो अच्छे मयार के बीज और मसनूआत मुहैया करती हैं, ताकि किसानों को अच्छे ऑप्शंस मिल सकें।
गुज़श्ता सीज़न में चीन की कपास की पैदावार में भी कमी का सामना रहा। कपास की पैदावार के हवाले से पाक चीन तआवुन की काफ़ी मांग है। चीन की कपास की पैदावार के इलाकों में से एक हनान में पाक चीन काटन सीड प्रोग्राम जारी है।
पाकिस्तानी और चीनी कपास दोनों के अपने फ़वाइद और मसाइल हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में दर्जा हरारत 50 सेंटीग्रेड तक बहुत बुलंद होता है, लेकिन चीन में कुछ इलाकों में बुलंद तरीन दर्जा हरारत 40 सेंटीग्रेड के करीब है।
जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, चीन को एक मसला दरपेश है कि वहाँ ऐसी अकसाम नहीं हैं जो आबो हवा की तब्दीली को बरकरार रख सकें। इसी तरह हमारे पास कपास में बहुत सी बीमारियाँ हैं, लेकिन चीन को उन बीमारियों का सामना नहीं। हमारी कपास लंबाई में छोटी और दरमियाने दर्जे की है, लेकिन चीन के पास आला मयार की कपास है। इस वक्त हम नई किस्में बनाने के लिए चीनी कपास और पाकिस्तानी कपास के फ़वाइद को यकजा कर रहे हैं। एक किस्म या वैरायटी जिसे काश्तकार उगा सकते हैं, उसे तैयार होने में तकरीबन 10 से 12 साल लगते हैं। हम इब्तदाई सतह पर हैं। हम तीसरे साल या चौथे साल में हैं। अगले साल हमारा इन अकसाम को पाकिस्तान में उगाने का इरादा है ताकि पाकिस्तान में इन अकसाम की मुवाफ़क़त को चेक किया जा सके। हम बेहतरीन अकसाम मुंतखब करेंगे और इन्हें पैदावार के लिए इस्तेमाल करेंगे।
चीन के कपास पैदा करने वाले एक और अहम इलाके सिंकियांग में, जो खनान से 2000 किलोमीटर से ज़्यादा दूर है, एक चीनी माहिर के ख्यालात शाहिद की टीम जैसे हैं।
呃，我们可以。
Sinkiang में कपास की औसत यूनिट पैदावार दुनिया में सबसे ज़्यादा है। पाकिस्तान एक बड़ा ज़रूरी मुल्क है जिसमें कपास के खेत हैं। कपास के शोबे में चीन और पाकिस्तान के माबैन तआवुन की गुंजाइश ख़ास तौर पर ज़्यादा है। चीन और पाकिस्तान के जर्म प्लाज्म रिसोर्स एक दूसरे की तकमील करने की सलाहियत रखते हैं। पाकिस्तानी कपास में गर्मी के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत बहुत अच्छी है। मिसाल के तौर पर 40 डिग्री दर्जा हरारत जो एक हफ्ते से ज़्यादा रहता है, सिंकियांग में लंबी कपास को नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन पाकिस्तानी कपास इस हालत में भी बढ़ सकती है। इस किस्म का गर्मी से महफूज रहने वाला बीज हमारी तहकीक के लिए बहुत कीमती है। हमारी सिंकियांग कपास की आला पैदावार और आला मयार की खसूसियात भी पाकिस्तान के बीजों की ज़रूरत हैं।
उनका पाकिस्तान के साथ तेईस साल का रिश्ता है। वो शाहराह कराकोरम की तामीर में शरीक हुए और आप हैं पाकिस्तान में चीन के साबिक सफ़ीर जनाब चांग चुनशांग साहब। आइए आज के खुसूसी प्रोग्राम में हम सफ़ीर चांग की कहानी सुनते हैं।
पाकिस्तान में अपनी मुद्दत के दौरान मैं कई बार शुमाली इलाकाजात में अपने दोस्तों की कब्रों पर भी गया, जो उस वक्त वफ़ात पा गए थे। मैंने वादा किया था कि मैं शुमाली पाकिस्तान वापस आऊँगा और अपने दरीना दोस्तों के पास जाऊँगा। मैंने वो वादा पूरा किया।
पाकिस्तान के साथ वाबस्ता अपनी कहानी सुनाते हुए तिहत्तर साल बुजुर्ग रो पड़े। चांग ने 1974 में चीन की बेहतरीन यूनिवर्सिटी पीकिंग यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की।
मैंने अगस्त 1970 में पीकिंग यूनिवर्सिटी से उर्दू सीखना शुरू की, जो चीन के साथ इंतहाई करीबी दोस्त मुल्क की मादरी ज़ुबान है। 1974 में ग्रेजुएशन के बाद हमने पीकिंग यूनिवर्सिटी छोड़ दी और शुमाली पाकिस्तान के दरवाज़े में दाखिल हुए। मेरे तमाम हम जमात वहाँ काम करने गए, चुनांचे मैंने भी 1970 की दिहाई में उर्दू सीखना शुरू की और उस वक्त तक पाकिस्तान के साथ गहरे ताल्लुकात उस्तवार किए।
शाहराह काराकोरम, जिसे पाकिस्तान और चीन के दरमियान दोस्ती शाहराह भी कहा जाता है, पाकिस्तान और चीन की हुकूमतों ने तामीर की थी। चार हज़ार मीटर की बुलंदी से ऊपर पहाड़ों को अबूर करते हुए शाहराह काराकोरम को अक्सर जन्नत का रास्ता करार दिया जाता है। इसकी बुलंदी और जिन मुश्किल हालात में ये तामीर की गई थी, इसे अक्सर दुनिया का आठवां अजूबा भी कहा जाता है।
हमने काशगर पोर्ट से अपना सफ़र शुरू किया। एक रात गुजरते ही हमें लगा कि हम बुलंदी पर सफ़र करने के बायस सर दर्द में मुब्तला हैं, क्योंकि ये सतह समंदर से सैंतालीस सौ मीटर बुलंद है, जो कि बहुत ही बुलंद जगह है। वो इलाका जहाँ शाहराह काराकोरम वाक़ है, बहुत ढलवानी है। हम दुनिया की छत हिमालय पर जा रहे थे। ये बहुत मुश्किल और ख़तरनाक सफ़र था। हम तीन माह तक सतह समंदर से तिरपन सौ मीटर की बुलंदी पर रिहाइश पजीर रहे। हालाँकि इस ऊंचाई पर पानी भी नहीं उबाल सकते थे। हम हर वक्त साइंसदानों के साथ रहते थे और सारा दिन बर्फ़ानी पहाड़ों पर चढ़ते रहते। दरअसल हमें मकामी बाशिंदों से चीज़ें लेने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन पाकिस्तानी देहाती हमेशा हमें खाना जैसे सब्जियां, सेब और खुबानी देना शुरू कर देते।
शाहराह की तामीर के अमल में ख़राब कुदरती माहौल की वजह से अक्सर हंगामी सूरत हाल का सामना करना पड़ता था। काराकोरम हाईवे के दोनों तरफ तकरीबन 700 जानें ज़ाया हुईं, जो कि हाईवे के एक किलोमीटर फी जिंदगी के बराबर है। ऐसे में पाकिस्तानियों और चीनियों ने इंतहाई हालात में एक दूसरे की हिमायत और मदद की है।
जिस चीज़ ने मुझे सबसे ज़्यादा मुतासिर किया वो पाकिस्तानी दोस्तों का ज़ख्मियों को बचाना था। हम में से किसी की गाड़ी उलट जाती या अचानक लैंडस्लाइडिंग का सामना करना पड़ता तो पाकिस्तानी दोस्त मदद के लिए आते। अगर हमारे पाकिस्तानी दोस्तों को भी इसी किस्म की सूरत हाल का सामना करना पड़ता तो हम भी उन्हें बचाने के लिए जाते।
लिहाजा हम ना सिर्फ मिलकर काम करते हैं, बल्कि रंग या कौमियत से कतई नज़र हकीकी भाई भी हैं। हमने एक साथ खून और पसीना बहाया है, इसलिए पाकिस्तान और चीन आहनी भाई हैं। पाकिस्तानी दोस्त तहे दिल से हमारे शुक्रगुजार हैं। वो नहीं जानते कि एहसान का बदला किस तरह उतारें, बस वो आपके साथ ख़ानदान के एक फ़र्द की तरह सुलूक करते हैं।
शाहराह काराकोरम की तकमील पाकिस्तान के शुमाली इलाकों, बिलखुसूस पहाड़ी इलाकों के देहातियों में बड़ी तब्दीलियाँ लाई है।
有路前没路啊。
शाहराह की तामीर के बाद शुमाली इलाके ने तेज़ी से तरक्की की है। मैं कई बार वापस पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात गया हूँ, मसलन कब्रों की सफाई के लिए या कारोबारी दौरों के लिए। वहाँ के लोग बहुत गरीब थे, लोग मुर्गी या अंडा नहीं बेच सकते थे। अब जबकि नकलो हमल आसान है, पाकिस्तान के जनूबी इलाकों के बड़े शहरों से लोग शुमाल की तरफ सफ़र करते हैं।
चांग की 1980 में पाकिस्तान में चीनी सफारत खाने में तकर्री हुई। अगरचे उनमें से कुछ ने शुमाली इलाका छोड़ दिया, वो लोग जिन्होंने मुश्किल साल एक साथ गुजारे थे, जब वो इत्तफाक से पाकिस्तान में कहीं भी मिल जाते और माजी को याद करते हैं तो अब भी उनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं।
路边儿不敢停，
शुमाली इलाका जात जाते हुए मैं अपनी गाड़ी से नहीं उतर सकता। बहुत से देहाती मुझसे अच्छी तरह वाकिफ़ थे, क्योंकि मैंने एक एक करके तमाम गांव का दौरा किया है। जब मैं दौरे के लिए वापस जाता हूँ तो गांव वाले मुझे चाय पीने और साथ खाना खाए बगैर जाने की इजाज़त नहीं देते।
चांग की कोशिशों से 2005 में गिलगित चीनी मेमोरियल कब्रिस्तान में चीनी, अंग्रेजी और उर्दू में कंदा एक यादगार नस्ब की गई।
我都吃过。
मैंने महसूस किया कि दुनिया तक ये दास्तान पहुँचाने के लिए मुझे अंग्रेज़ी, उर्दू और चीनी ज़ुबान में एक यादगारी कब्रिस्तान बनाना चाहिए। शाहराह काराकोरम की तामीर के दौरान कुर्बान होने वाले चीनी और पाकिस्तानी जानिसारों को यहाँ दफन किया गया है। उनकी रूहों को भूलना नहीं है। वो मुश्किल, थकावट या मौत से नहीं डरे। मुझे उम्मीद है कि चीन पाकिस्तान दोस्ती नस्ल दर नस्ल जारी रहेगी।
नाजरीन, सफ़ीर चांग की मज़ीद ज़्यादा कहानियाँ सुनने के लिए हमारे प्रोग्राम को देखते रहेंगे। नाजरीन, प्रोग्राम PAK CHINA EXPRESS देखने का बहुत शुक्रिया। अगले हफ्ते मिलेंगे। खुदा हाफिज़।